नमस्कर दोस्तों स्वागत यापका फार्मरोक्स के यूटूब एज्यूगेस्टे चनल में आज के उड़ो लेक्चर में हम कुछ ऐसे हेल्थ प्राब्लेम और उसके सॉल्यूसन के बारे में बात करेंगे और उसकी बहुत अच्छे दवा के बारे में जानेंगे जैसे कि लंबे समय से लगादार खासी चल रही है तो यहाँ पर जो हम देख रहे है कि यह जो परसन है उसको लंबे समय से continuously जो वो coughing हो रहा है काफी ज़दा जो वो खासी आ रही है फिर खासी ने जो है आपको परिसान कर दिया है मलब कि इतनी ज़दा excessive coughing होती है कि आपको डेली जो routine काम है वो करने में काफी ज़दा दिक्क दाती है और काफी ज़दा खासी के कारण लगादार जो वो जलन होती है सीने में फिर मीना बलगम की यह जो खासी हो रही है मलब कि जिसको हम सुखी खासी कहते है या फिर dry cough कहते है और इसके करन क्या होता है कि जब आप बोलते है या फिर कुछ काम करते है तो उसमें काफी ज़दा जो है वो परिसान होती है especially जब किसी से बात कर रहे है phone पे बात कर रहे है या फिर कही पे lecture deliver कर रहे है या फिर किसी के साथ बात कर रहे है तो भी आपको काफी ज़दा जो है वो दिक्कत आ रही है तो ये जो problem है उसको solve करने वाली बहुत अच्छी medicine के बारे में सीखते है आज की उड़ी lecture में और जानेंगे उसके बारे में detail में तो ये सभी chapters को हम cover करेंगे आज की उड़ी lecture में और detail में जानेंगे ये medicine के बारे में तो यहाँ पर जो हम देख रहे है कि हम सीखने वाले है grilling test L के बारे में कि ये जो बहुत अच्छी medicine है कि जो सूखी खासी का जो problem होता है उसको solve करने के लिए हम उसको use कर सकते है तो उसका हम class देखे तो ऐसे class के medication की जिसको हम anti-tussives medications कहते है anti-tussives यानि कि ऐसी दवया कि जो cough suppressants के तौर पर काम करती है कि जब किसी को coughing होती है काफी ज़दा खासी आ रही है तो उसको calm करने के लिए उसको reduce करने के लिए और उसको ठीक करने के लिए ये medicine जो ही वो use की जाती है तो brand name उसका हम देखे तो वो है grilling test है उसके अंदर जो doses form है वो suspension type का doses form है और especially dry cough के इलाज में इसको हम use करते हैं तो यहाँ पे में थोड़ा और आपको basic समझा देता हो तो anti-tussive जो word है उसका मतलब हम अच्छे से समझते है tussive मतलब की coughing की जो process जो खासी आती है उसको हम tussive कहते है और anti मतलब की उसको रोकने वाली दवाई तो grilling test के brand name में भी आप यहाँ पे देखो तो tuss ऐसा एक pronunciation होती है तो यह जो medication special एक खासी को रोकने के लिए use की जाती है उसको ठीक करने के लिए जो है वो use की जाती है उसके salt composition के बारे में बच्चे से समझते है तो levocloparastine जो है उसके अंदर present है और syrup base में उसको बनाया गया है फिर color जो हम देखे तो sunset yellow, fcf, ih color जो है वो उसके अंदर add किया गया है और flavor के हम बात करें तो mango flavor के अंदर यह जो है वो content available है फिर manufacture के हम बात करें तो precise bio farm pirate limited उसके manufacture है कि जो register trademark है laboratories griffin private limited का तो इनकी head office के हम बात करें तो वो मुंबई में है और laboratories of griffin private limited का जो office है वो है कोलकाता में तो यहाँ पर मैं वीडियो के बीच में आपको बताना चाहूँगा कि ऐसे ही आपको अच्छा लगता है बहुत सारी बीमारियों के बारे में सिखना उनके उपचार के बारे में सिखना तब आप हमारी book को purchase कर सकते है decision treatment कि जिसके अंदर बहुत सारी दववयों के बारे में सिखने को मिलेगा बीमारियों के बारे में सिखने को मिलेगा वो भी काफी offered इबर प्राइस में आपको ये बुक जो है वो आप ले सकते हैं तो ये बुक को purchase करने के लिए आप हमें ये वाले नमबर पे WhatsApp कर सकते हैं तो आगे जानते हैं इसकी uses के बारे में तो special जो dry cough और उसके related जो symptoms बनते हैं उसको ठीक करने के लिए ये medication को use किया जाता है अब लेबल अच्छे से समझ लेते हैं तो ये suspension के form में available है 100 ml की bottle में आपको ये मिल जाता है यहाँ पे उसका salt composition लिखा है लिवोखलो पे रस्टिन पैंडिजोएट ओरल सस्पेंजन ग्रिरिंग टस एल उसका brand name हो गया है यहाँ पे product की content जो है वो मिल जाता है फिर bottle का जो color हम देखे तो ember color की bottle में ये suspension आपको available है और ये suspension type का doses form है मतलब कि आपको जानना ज़रूरी है कि उसके अंदर medicine होती है वो जो drug content होता है वो दीरी-दीरे क्या होता है कि नीचे bottle का जो bottom का जो part होता है वहाँ पे saddle हो सकता है तो आपको क्या करना है कि जब भी इस type के doses form को use करते है suspension को use करते है तो उसका dose लेने से पहले bottle को अच्छे से से करना है मतलब की sake well before use तो अच्छे से ये bottle को sake करे उसके बाद ही उसका जो dose है वो लेना चाहिए working के बाद करें तो ये जो medicine है वो काम कैसे करती है तो जैसे हमने आगे उसका class देखा कि anti-tussive है तो anti-tussive उसका जो main mechanism होता है वो ये होता है कि जो हमारे brain के अंदर जो cup centers होते हैं उनको वो block कर देती है inhibit कर देती है जिसके करन क्या होता है कि मान लो कि आपको ये larynx का जो इरिया है pharynx का इरिया है trachea का इरिया है तो वहाँ पे cuffing के reflexes feel होते है तो वो reflexes जो हमारे brain तक पहुचते हैं और brain को पता चलता है कि cuffing की condition produce हो रही है तो वो brain को पता ही नहीं चलता cuff के center ही block हो जाते हैं जिसके कारण ये medication लेने के बाद जो cuffing के reflexes produce होते हैं cuffing की जो process तयार होती है महलए कि आपको खासी आती है वो दीरे दीरे जो हो बंद हो जाती है तो specially suppress कर दिता है brain के अंदर रहे cuff center को और साथो साथ मान लो कि जो sensory neuron present है आपके trachea, pharynx या फिर larynx के आसपास उनको भी block कर दिती है कि जिससे पूरा एक pathway block हो जाता है और खासी का जो problem है वो ये medication को लेने के बाद swall हो जाता है अब single maximum dose हम देखे तो एक बार में कितना dose आप ले सकते तो maximum कोई person 5 ml जितना dose एक बार में ले सकता है इससे ज्यादा dose कभी भी ना ले because ऐसे side effects हो सकती है जो हम वीडियो के अंदर आगे discuss करते है फिर dose कैसे लेना है oral ही लेना है उसको और maximum दिन में 3 बार जो है वो ये dose कोई भी person जो है वो ले सकता है पर ये हम adult dose की बात कर रहे है बच्चों में अगर आपको ये use करना है तो जो बच्चों के doctors होते है pediatric doctors होते है उनकी एक बार जरूर से advise ले उसके बाद ही बच्चों को ये medication देनी होती है suspension है तो exact dose ही लेना है कभी भी high dose में use ना करे अगर high dose में accidentally ले लिया है और कुछ ऐसे serious side effect हो रही है तो नजदी की hospital में जाके आपको तुरंथ doctor से consult करना चाहिए और उसके related तुरंथी उपचार कराना जरूरी बन दे है तो इसलिए खास दियान ये रखना है कि जब ये person कोई medication लेता है ये तो high dose में कभी भी use ना करे जो हमने अभी dose discuss किया उतना ही dose जो है वो लेना होता है प्राइस के हम बात करें तो जब ये आप उसका bottle पर्चेस करते है 100 ml का तो वो 142 रूपीज में पढ़ता है कि जो उसकी latest price है December 2023 के according to तियाबे में आपको तिसे एक reminder देना चाहूंगा हमारी बुक के बारे में तो ये बुक को आप जरूर से पर्चेस कर सकते है बुक को order करने के लिए आप दिये गए नंबर पे WhatsApp कर सकते हैं अब उसके कुछ side effects समझ लीजिए तो अगर आप normal dose में भी लेते हैं तो भी आपको dryness जैसा फिल होता है आपके mouth के अंदर तो मान लोगे कोई excessive ले लेता है तो काफी ज़दा dryness फिल हो सकती है आपके mouth के अंदर कई बार कुछ लोगों को numbness जैसा फिल होता है मनलब कि कोई sensations ना हो dizziness जैसा फिल कर सकते है सीरदर्द काफी ज़दा हो सकता है palpitations मनलब की जो heartbeat है वो irregular हो सकते है दिल की धड़कन या निवेट जैसा फिल करना fentness यानि की चक्कर आना बेहोस हो जाना गिर जाना भूख कम हो जाना नीन दा सकती है आपको ये लेने के बाद fatigue यानि के कम जोरी और skin के ओपर rasis बन सकते तो अगर मान लोगे कोई काफी जादा ये ले लेता है तो आपको लंबे समय तक नीन दाती रहेगी और अगर आपको drive करना है कोई machine वगेरा handle करना है या फिर कुछ भी ऐसे काम है कि जो आपको carefully perform करने है वरना कुछ accidentally कुछ problem हो सकती है तो दिक्कत आ सकती है फिर भूख कम हो सकती है इसको लेने के बाद तो जो exact उसका जो dose है वो ही लेना चाहिए अगर ज़्यादा dose ले लेते है तो ये side effects और ज़्यादा severe हो सकती है आपकी body के अंदर वर्निंग्स हम देखिए तो अगर depression का कोई patient है hypertension मलें कि जिनका blood pressure ज़्यादा रहता है heart related patient है seizures यानि की मिर्गी के दोरे बढ़ते जिनको sugar के जो patient है diabetes के hyperthyroidism और बच्चू जो के अंदर ये जो suspension है उसको use नहीं कर दे फिर ध्यान ये रखना है कि अगर आपको driving करना है कोई ऐसे machines को handle करना है कोई machineryist को आप operate कर रहे है तो ये medication को लेने से पहले आप जरूर से आपके doctor या फिर pharmacist को consult करना जरूरी है और उनकी advice के बाद ही ये medication को ले फिर pregnancy category के हम बात करें तो इसकी pregnancy category C है तो C में जो medications होती है वो कभी भी pregnancy के दोरान use नहीं कर दे same breastfeeding के दोरान भी ये medications को use नहीं किया जथा पर जरूर से दियान रखे कि आपके gynecologist की advice जरूर से ले अगर आपको pregnancy में खासी हो रही है तो और उनके सला के according to ही आप खासी की दवाई ले सकते हैं बट ये medication को कभी भी use ना करे बिकॉज ये pregnancy category C में है developing baby के उपर risk हो सकता है अगर आप pregnancy के दोरान इसको use करते हैं drug-drug interactions हम देखे तो यहाँ पर जो listed जो medication से उसके साथ ये grilling test L जो है वो drug-drug interactions कर सकता है तो ये जो दवाईया और grilling test L उनका combination साब कभी भी ना बनाए वरना side effects और ज़दा बढ़ सकती है या फिर medicine की effect ही आपको नहीं मिलेगी तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो ये वाला वीडियो भी अच्छा लगेगा कि यहाँ पर click करके आप मेरा ये वीडियो भी देख सकते कि वहाँ पर भी आपको काफी अच्छी knowledge मिलेगी चैनल को subscribe करें Good luck and all the best